Hi everyone, welcome to CUET PG Adda247. So बहुत सारे बच्चों की क्वेश्चंस आ रहे थे कि मैम कितनी यूनिवर्सिटीज़ जो है MA History में कोर्स ऑफर करती है और कितनी सीट्स जो है अवेलेबल है हमारे मेजर कॉलेजेस में। जब भी हम बड़े-बड़े कॉलेजेस की बात करते हैं तो डी यू, बी एच यू तो आ ही जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन-कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है जो आपको MA History का कोर्स जो है प्रोवाइड कर रही है और किस तरीके से आपको उन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन जो है मिल सकता है और कितनी सीट्स अवेलेबल है, जिससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि आखिरकार कॉम्पिटिशन कितना रहता है, because competition पता होना चाहिए ना, तभी तो आप लोग मेहनत करते हैं। तो आज की वीडियो जो है स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं बताऊंगी कि कौन-कौन सी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो है MA History का कोर्स आपको ऑफर कर रही है। तो मैंने पूरी, अ, लिस्ट को एनालाइज किया है जो कि आपकी CUET PG समर्थ पोर्टल पर अवेलेबल है। सो उस लिस्ट को एनालाइज करके मैंने आपके लिए पूरी लिस्ट बनाई है जिससे आपके लिए आसानी हो जाए। तो कुछ यहाँ पर यूनिवर्सिटीज के नाम मैंने मेंशन करे हैं जो आपको MA History में कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो असम यूनिवर्सिटी हो गई, वहीं पर Baba Saheb Bhimrao Ambedkar university, BHU Banaras Hindu university, central university of Haryana, central university of Himachal Pradesh, central university of Karnataka. तो ये सारी कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है जो कि MA History का कोर्स प्रोवाइड कर रही हैं। वहीं पर अगर आप देखोगे central university of Punjab, doctor Hari Singh Gaur विश्वविद्यालय, central university of south Bihar, Guru Ghasidas विश्वविद्यालय, central university of Tamil Nadu, Indira Gandhi national tribal university and JNU हो गया, एक बड़ी मानी हुई यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदू हिंदी विश्वविद्यालय, Manipur university, north eastern hill university, Nalanda university, Mizoram university. List काफी लंबी चल रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं Pondicherry university, Rajiv Gandhi university, Tripura university, university of Delhi and university of Hyderabad. तो ये कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है जो कि MA History दे रही है। देखो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की अपनी ही एडवांटेज होती है, फीस जो है कम होती है, मान्यता ज्यादा होती है, तो इसलिए ज्यादातर बच्चे जो है कोशिश करते हैं इन्हीं यूनिवर्सिटीज को टारगेट करने के लिए। और इनमें से भी कुछ जो है फेमस रहती है, जैसे बी एच यू हो गया, डी यू हो गया, जे एन यू हो गया। इसमें जो है सबसे ज्यादा डिमांड रहती है कि इससे अगर हम एमए कर ले, अपने मास्टर्स की डिग्री कर ले, पोस्ट ग्रेजुएशन कर ले, तो बहुत बढ़िया जो है आपकी प्रोफाइल बन जाती है। तो आप इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर सकते हैं जब भी आप अपने एमए, अ, MA History का आप एग्जाम देंगे। और MA History का एग्जाम आपको कैसे देना है, CUET PG का एग्जाम आपको देना पड़ेगा, तभी आपको MA History में एडमिशन मिलेगा। वो वाला टाइम गया जब आपको, अ, अलग एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता था, मेरिट बेसिस पे होता था। अब आपको जो CUET PG का एग्जाम देना होगा। CUET PG का एग्जाम आपको किस क्वेश्चन पेपर कोड में देना पड़ेगा, huqp09। सो यहाँ पर भी बच्चों को कंफ्यूजन रहती है, huqp09 जो आपका क्वेश्चन पेपर कोड है ये अगर इस कोड में आप एग्जाम देंगे तब जाकर आपको इन यूनिवर्सिटीज में एडमिशन मिलेगा, बिकॉज History के और भी कोड है जो कि अलग हिस्ट्रीज जो है कराते हैं। अगर कोई आर्कियोलॉजी में करना चाहता है तो अलग History के कोड भी है, तो गलती से उनमें एग्जाम मत दे देना। अगर आपको ma History करनी है तो आपको इस कोड में एग्जाम देना पड़ेगा, huqp09। मैं उससे रिलेटेड भी वीडियो जो है लेकर आऊंगी जिससे आपकी वो भी कंफ्यूजन जो है क्लियर हो जाए। तो ये भी एक वीडियो एक स्टूडेंट के कमेंट के बेसिस पे थी, क्योंकि उन्होंने बोला था कि ये वीडियो जो है आनी चाहिए, तो इसलिए मैंने आपके लिए ऐसी वीडियो जो है बनाई है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके किसी डाउट पर कोई वीडियो आए तो मैं ज़रूर बनाऊंगी, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि किस तरीके की वीडियो आप चाहते हैं और आपके क्या-क्या डाउट्स है। सो वहीं पर अगर हम आगे बात करें तो ये तो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हो गई, कुछ स्टेट यूनिवर्सिटी के बारे में भी मैं बताना चाहूंगी जो कि ma History ऑफर कर रही हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आ, Barkatullah university, cluster university of Jammu, cluster university of Srinagar, Jivaji university, doctor Shyama Prasad Mukherjee university, doctor B R Ambedkar school of economics university Bengaluru, and यहाँ पर Khwaja Moinuddin Chishti language university, Ranchi university, Maharaja Bir Bikram, Bikram college, university of Jammu, Mahatma Jyotirao Phule university, Vinoba Bhave university. So ये कुछ हमारी क्या थी स्टेट लेवल पर यूनिवर्सिटीज, जो अगर आप स्टेट लेवल पर यूनिवर्सिटीज में अगर आपके घर के पास कोई यूनिवर्सिटी आप चाहते हो कि वहां पर बढ़िया एडमिशन मिल जाए तो रहने वहने का भी खर्चा जो है ब-, बच जाए और आप आराम से पोस्ट ग्रेजुएशन कर पाओ, तो वो भी एक अच्छे ऑप्शन है। तो उनमें भी जो आपको CUET PG के माध्यम से मिल जाएंगी सीट्स। सो वहीं पर अगर हम बात करें कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में कितना सीट इनटेक रहता है, कितनी जो है सीट्स अवेलेबल है, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कंपटीशन क्या रहता है। तो अगर आप यहाँ पर आप देखोगे तो नॉर्थ कैंपस है, department of History, south campus में भी है, दौलत राम कॉलेज विमेन है, अ, इंद्रप्रस्थ विमेन कॉलेज है, जानकी देवी मेमोरियल विमेन, कमला नेहरू, और यहाँ पर आप देख रहे हो हिंदू कॉलेज, हंसराज कॉलेज। अब देखो सीट्स जो होती है ना पोस्ट ग्रेजुएशन में वो कम होती है, कम सीट्स अवेलेबल होती है, ठीक है, तो कंपटीशन ज्यादा रहता है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे सीट्स अनरिजर्व्ड की जनरल कैटेगरी में सिर्फ 27, 13, 3, 3, 3, 2, 3, 3 इतनी सीट्स रिजर्व्ड है, ठीक है। बाकी जो एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कोटा के लिए भी कुछ सीट्स यहाँ पर अवेलेबल रहती है। तो आप देख सकते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में आप लगभग लगभग अगर अंदाजा लगाओगे जनरल के लिए तो 27, 37, 40, 43, 46, 49, 52, 54, 55, 56, 57 और अराउंड सिक्सटी, 60 सीट्स जो है अवेलेबल है। और कंपटीशन क्या रहता है, हजारों में रहता है। आ, ते-, आ, इकतीस बत्त-, आप देखोगे पिछले साल आप देखोगे 23,000 बच्चों ने जो है लगभग भरा था फॉर्म CUET PG History के लिए, ma History के लिए। तो उनमें से आपको ज-, उन 60 लोगों की लिस्ट में आना है जो कि यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। तो कंपटीशन तगड़ा है, तो आपको अभी से तैयारी जो है स्टार्ट करनी होगी, क्योंकि History को जितना आप रिवाइज करोगे उतना ज़्यादा जो बेहतर रहेगा। बहुत जल्द जो History से रिलेटेड और वीडियोस मैं लेकर आऊँगी, बताइएगा किस, किस टाइप की वीडियोस चाहिए। वहीं पर मैं आपको जो है एक बार यहाँ पर आप दिखा सकती हूँ, अ, लेडी श्री राम कॉलेज में मिरांडा, र-, र-, राजधानी, रामजस, Shri Guru Tegh S G T B Khalsa college में भी श्री वेंकटेश्वर, सेंट स्टीफेंस, जाकिर हुसैन और N C W E B. So total one one zero है, सिक्स सिक्सटी उस वाले पेज पे, यहाँ पर बाकी पेज पे और भी और भी सीट्स अवेलेबल है। सो टोटल यहाँ पर आप देख सकते हो one hundred and ten under reserve category में है, जनरल कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में फोर्टी टू है, वहीं पर एसटी कैटेगरी में नाइनटीन सीट्स है और ओबीसी के लिए सेवेंटी थ्री सीट्स और ईडब्ल्यूएस में ट्वेंटी सिक्स सीट्स। सो लगभग लगभग आप देखोगे दो सौ बीस, दो सौ तीस के अराउंड टोटल सीट्स है अगर सारी कैटेगरीज को हम इन्वॉल्व कर ले, फिर भी बहुत ही कम है बिकॉज बहुत सारे बच्चे जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी से जो है अपनी मास्टर्स करना चाहते हैं। तो ये एनसी डब्ल्यू ई बी क्या है, तो ये भी इसके बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। ये गर्ल्स के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आप लोग गर्ल्स जो है इतना टाइम नहीं दे सकती है पढ़ाई में, सिर्फ सैटरडे संडे कॉलेज जा सकती है और चाहती है अपनी मास्टर्स करना, तो इसको लेकर मैं एक वीडियो बना बनाकर लेकर आऊंगी। अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं तो प्लीज मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर आपको N C W E B क्या है इसके बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं बताऊंगी। तो ये जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, दोनों के लिए ही बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा जो कि कम टाइम दे सकते हैं, तो उनके लिए बहुत कम क्लासेस रहती है इसमें, सैटरडे संडे मोस्टली क्लासेस चलते हैं, फीस भी बहुत मिनिमम रहती है, विमेन के लिए होता है ये। तो आप बताइएगा अगर आपको वीडियो चाहिए तो। वहीं पर अगर हम बीएचयू की सीट इनटेक अगर हम देखें तो बीएचयू की सीट इनटेक अगर आप देखोगे तो huqp09, मैंने आपको बताया था ना huqp09 से अगर आप CUET PG का एग्जाम देते हैं तो आपके लिए कितनी सीट्स रहेगी। सो, आपको जो है उनका अलग अलग डिपार्टमेंट्स है, यहाँ पर आप देख रहे हो A M P G, V C W, D A V P G, V K M, तो ये अलग अलग ना कॉलेजेस होते हैं। तो यहाँ पर ना मैंने एड ऑन भी किया है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि अलग अलग यहाँ पर कॉलेज रहते हैं, जो उनका मेन कैंपस में डिपार्टमेंट है वो कोएड है, उसको डीएमसी कहते हैं। वहीं पर एक उनका महिला महाविद्यालय located in main campus BHU, तो ये सिर्फ फीमेल के लिए होता है, इसको एमएमवी कहते हैं। तो मतलब बीएचयू के अंदर भी ना फर्दर डिपार्टमेंट्स आ जाते हैं, फर्दर जो है कुछ कॉलेजेस आ जाते हैं, जैसे राजीव गांधी साउथ कैंपस बरकाचना मिर्जापुर में है, ये कोएड रहता है, आरजीएससी रहता है। वहीं पर आ, ये कॉलेजेस है जो कि बीएचयू के अंदर ही आ जाते हैं, उन्हीं के अंदर काम करते हैं। आर्य महिला पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज चेतगंज में सिर्फ फीमेल्स के लिए ए ए एम पी जी। वहीं पर डीएवी पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज ओसंगज, ये कोएड है, डीएवी पीजी इसकी शॉर्ट फॉर्म है। वसंत कन्या महाविद्यालय कामाचा, ये ओनली फीमेल है। वहीं पर Vasanta college for women Rajghat, ये भी जो है सिर्फ फीमेल के लिए है। तो यहाँ पर आप देखोगे बच्चे किसको टारगेट करते हैं, जो मेन कैंपस वाला है डीएमसी, इसको जो है टारगेट करते हैं, और एमएमवी, क्योंकि सब जो है मेन कैंपस में पढ़ना चाहते हैं बीएचयू के। सो डीएमसी और एमएमवी को ज्यादातर टारगेट किया जाता है। तो अगर आप डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री अगर आप देख रहे हैं तो इसमें जो है छियानवे इंटेक्स, 96 इनटेक है, ठीक है, 96 सीट्स जो है आपके पास अवेलेबल है, क्योंकि लोग इसी को जो है टारगेट करते हैं। जो 96 आपको दिख रहा है इसी को मोस्टली जो है लोग टारगेट करते हैं। बाकी तो आप देख सकते हैं 37, 37, 37 और भी जगह अवेलेबल है, तो बट मेन 96 सीट्स इसको बच्चों का जो है टारगेट रहता है। तो यहाँ पर ये फीस की बाकी बात है, तो यहाँ पर आपका फोकस इस पे होना चाहिए कि 96 सीट्स में से आपका नाम आना चाहिए। ये तो हो गई बात huqp09। बहुत बच्चे BHU में ना और भी टाइप के जो है आपको मास्टर्स इन History और आर्कियोलॉजी भी ऑफर किया जाता है, एंशिएंट इंडियन History और आर्कियोलॉजी। सो वो huqp01 अगर आप देते हो तो आप उसको उसके लिए जो एलिजिबल हो जाते हो। अगर आप huqp01 देते हैं तो आप इस वाले कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हैं जो कि BHU में करवाया जाता है। ये भी एक तरीके का मास्टर्स है, बट इसमें आर्कियोलॉजी में स्पेशलाइजेशन हो जाती है। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो 96 सीट्स जो है यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर 96 सीट्स जो है यहाँ पर आपको पास अवेलेबल रहेगी। वहीं पर अगर आप चाहते हैं ma history of art, ये ma History नहीं है, ये ma history of art है। अक्सर बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि मैम हमें क्या huqp10 में देना है, तो huqp10 में इसमें आप एक अलग History रहती है, इसमें ma history of art करके जो है आपकी डिग्री रहेगी। ma History नहीं है, History of Art है। तो ये अगर आप, अ, क्वेश्चन पेपर कोड huqp10 में देते हैं तो आपको इसके थ्रू एडमिशन मिलता है। तो अब बच्चे बोलते हैं कि मैम हमें मोस्टली कौन सा देना चाहिए, कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में अगर हमें ma History करनी है तो देना चाहिए, तो आप huqp09 में दीजिए। बट अगर आपका मन है कि आप ये वाला कोर्स भी करना चाहते हैं, आर्कियोलॉजी में स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं, तो आप huqp01, huqp10 भी दे सकते हैं। अब आप बोलोगे मैम क्या एक साथ दो तीन और दे सकते हैं, तो आप दे सकते हो। आ, क्या होता है ना, चार आप दे सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बीए के बच्चे होते हैं उनको होता है कि यार हम History भी करना चाहते हैं, हमारा मन है मास्टर्स में ज्योग्राफी में भी कर दूँ, पॉल साइंस में भी कर लूँ, तो वो अलग अलग कोड में एग्जाम देते हैं, जिसमें अच्छा कॉलेज मिल जाएगा उसमें एडमिशन ले लेंगे। तो आप रिस्ट्रिक्टेड नहीं हो, सिर्फ एक ही कोड में आपको एग्जाम देना है, तो आप एक से ज्यादा कोड में जो है आप एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको ये थोड़ा आपकी क्लैरिटी के लिए यहाँ पे यहाँ पर आपको बता दिया है। तो BHU की सीट इनटेक मैंने आपको बता दी। वहीं पर एक बार जो है यहाँ पर JNU की भी सीट इनटेक हम देख लेते हैं। सो JNU में क्या होता है, MA के लिए आपके पास जो है आपको huqp09 ही देना पड़ेगा। यहाँ पर huqp09 ही आपको एग्जाम देना है। तो JNU में क्या होता है ना, आपको अपनी स्ट्रीम चूज करनी होती है कि आप एंशिएंट History में मास्टर्स करोगे, मिडिवल में, मॉडर्न में, वो बाद में हो जाता है। तो उन्होंने अपनी सीट्स बना रखी है कि एंशिएंट उसके लिए तेरह, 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 तेरह जो है एंशिएंट और मिडिवल के लिए, मॉडर्न के लिए अठारह सीट्स है। उसमें से अगर आप देखोगे एससी के लिए पाँच, पाँच, छः, एसटी दो, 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 OBC eight, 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 EWS total आप देख सकते हैं thirty one, thirty one, forty three. Ancient History के लिए थर्टी वन सीट्स है, मिडिवल History के लिए थर्टी वन, मॉडर्न History के लिए फोर्टी थ्री और दो दो इसमें P W, uh, P W D B F, people with disability के लिए भी जो सीट्स रिजर्व्ड है। तो इन टोटल आप forty, fifty, uh, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, hundred के अराउंड जो है सीट्स आपको JNU में मिल जाएगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि अगर हम बड़े-बड़े कॉलेजेस अगर देख ले, यही तीन बड़े कॉलेजेस है जो मोस्टली बच्चा टारगेट करता है, तो आपको पाँच सौ से छह सौ की सीट्स आपको दिखाई दे रही है। कितनी सीट्स दिखाई दे रही है?
500 से 600 की सीट्स अगर आपको दिखाई दे रही है तो इन 500 से 600 के सीट्स के लिए कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा कट ऑफ लाना है, 300 में से आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम मार्क्स जो है टारगेट करने हैं, तब जाकर आप जो है अच्छे कॉलेज में जा पाओगे। 250 के अराउंड जो है आपको मार्क्स टारगेट करने हैं 300 में से। 250 लाना बहुत मुश्किल है, ये लगता है आसान है, History जैसे सब्जेक्ट में लाना मुश्किल है। तो टारगेट करोगे तभी तो लेकर आ पाओगे, इससे कम या फिर इसके अराउंड। सो आप इसको टारगेट करिए। वहीं पर मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना है, तो आप मुझे जो है, अ, मेल कर सकते हैं Aashi dot Sharma, Aashi dot Sharma at the rate adda, at the rate adda two four seven dot com. इस पर आप मुझे मेल कर सकते हैं अगर आपको कोई भी डाउट है, आप चाहते हो कि आप पर्सनली कोई गाइडेंस लेना चाहते हो तो आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। और वहीं पर मैं आप सभी को बताना चाहूँगी कि CUET PG history का भी कोर्स जो है बहुत जल्द आपके सामने दिख ही गया है, आपको अनाउंस भी हम कर रहे हैं बहुत जल्दी, तो आप जो है उस बैच को भी जो है ले सकते हैं। और अगर आप अभी इस इंडिपेंडेंस सेलिब्रेशन के टाइम पीरियड में अगर आप लोगे तो आप मेरा कूपन कोड आशी ट्वेंटी अगर आप यूज़ करोगे तो आपको 80 टू 81 का डिस्काउंट जो है आपको मिल जाएगा। तो आप वेबसाइट पर जाइए और परचेज करते टाइम आप ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको जो है एक अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिलेगा। तो एक अच्छा मौका है, बिकॉज अदरवाइज जो है कोर्सेज के प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं, तो आप कूपन कोड लगा के कम करके और इस टाइम पर जो है इनको खरीद सकते हो। तो प्रॉपर जो है, अ, प्रॉपर क्रोनोलॉजिकल मैनर में हम सारी चीज़ें जो है कवर करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और, और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बिकॉज ऐसी मोटिवेशन आएगी और इसी तरीके की और भी वीडियोस हम आपके लिए लेकर आएंगे। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन आप सब लोग अपना ध्यान रखिए। टाटा, टेक केयर, बाय बाय।